सिर्फ 6 मिनिट में आपकी फुल बॉडी का चेक अप हो सकता है एक ऐसा पक्षी जो 3.5 किलोमिटर की दूरी से भी अपने शिकार को देख सकता है और एक ऐसी जगर जहां आप चाह के भी नहीं रो सकते ऐसा क्यों? यह सब हम आपको बताएंगे आज के इस वीडियो में दोस्तो हम आपके लिए ऐसे इंट्रेस्टिंग टॉपिक्स को कवर करते हैं अगर आपको हमाया काम पसंद आए तो हमारे चैनल गैंक्स ओफ एवरिटिंग को सस्क्राइब करें और बैल आइगन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूले जनरेली अगर मैट्योरोट कहीं गीरता है तो वो पूरे इरिया का स्ट्रक्चरी चेंज कर देता है और लोगों को काफी प्राबलम फेस करनी पड़ती है लेकिन 1954 में एक ऐसा ही हाथसा हुआ जिसमें एक लेडी जिनका नाम एन होजिस था उनके उपर मैट्योरोट गीरा ये इंसिडेंट अमेरिका के अलबामा सिटी में हुआ था वो लेडी अपने घर के सोफे पर लेटी हुई थी तब ही ये मैट्योरोट उनके टेरेस से होता हुआ आया और उनके पेट पर आगीरा जिससे उनकी जान तो नहीं गई बट लाइफ टाइम के लिए एक बड़ा सा घाव मिल गया और ऐसा आज तक की हिस्ट्री में कभी नहीं हुआ है और ऐसे इंसिडेंट कभी सुनने को भी नहीं मिले इस मेटरोइड का नाम सिलिकाओगा मेटरोइड है जो होजिस मेटरोइड के नाम से भी जाना जाता है जिसे हिंदी में सुतन मुल्ग भी कहते हैं हम सभी जाते हैं कि ऑस्ट्रीच के अचीवर स्पीड और 45 माइल्स इन अवर और ये अपने लंबे पैरो की वज़र से एक स्टैप में अप्रॉक्सिमेटली 10 तू 16 फिट्स के डिस्टैंस को कवर कर सकता है और आपको ये सुनका हैरानी होगी कि if they are threatened then इसकी एक एक नाकेवल इंसान बरके शेद तब की जान ले सकती है ओस्रीच का ब्रेन एक वालनेट की जितना बड़ा होता है and smaller than their eyes they are not particularly intelligent but with the largest eyeball of any bird they can see as far as 2.2 miles इसका मतलब ये है कि ये 3.5 किलोमेटर की दूरी से भी अपने शिकाल को देख सकते हैं and unlike other animals, ओस्रीचेस हैव थी स्टमक from past 200 years, population of ostrich have been declined drastically and most of them are surviving in farms and game parks 21st July 1969, one of the most important date of human history as on this day, पहली बार इंसान ने चान पर अपने कदम रखे थे और इसके साथ ही उन्होंने 100 मिलर का एक पैनल भी वहाँ पर इंस्टाल किया था जिसके डिरेक्शन अर्थ के साइट पॉइंट कर दे थी इसके वज़े ये थी कि जब 1969 में Apollo 11 विसन को लॉंच किया जा रहा था तब साइंटिस को अर्थ से मून की exact distance का कोई आइडिया नहीं था इस distance को मेजर करने के लिए मिरर इंस्टाल किया गया साइंटिस ने अर्थ से एक लेजर पल्स को शूट किया था बाइड टेलिसकोप टू मिरर ऑन मून और उनके राउन ट्रिप ट्रेवल टाइम को कैलकुलेट करके इस प्रोसेस को लुनार लेजर रेंजिंग एक्सपेरिमेंट नाम दिया गया और यह अकेला ऐसा अपोलो साइंस मिशन है जो कि 51 यह के बाद भी काम आ रहा है नबर फोव स्पेस की बात चली रही है तो क्यों ने इससे जुड़े एक और इंट्रेस्टिंग फैक्ट को हम आपको बताएं जैसा कि हम सभी जानते हैं कि स्पेस एक वैक्यूम है बिन जीरो ग्राविटी एटमस्वेर है जहां आपके उपर एफपल नहीं गिरेगा हाली में हैटफिल जो की इंटरनेशनल स्पेस सेंटर के एस्ट्रोनौट एंड कमांडर है उन्होंने अपना वीडियो रिलीज किया है जिसमें उन्होंने एक्स्पेस में रो नहीं सकते ऐसा क्यों हम आपको बता देते हैं Space में gravity नहीं होती है जिससे आपके आसू नीचे गिरने की बजाए आखों में ही water bubble form कर लेते हैं जो कि बड़े होते जाते हैं and it does not move to another spot until it becomes bigger crosses across your nose and get into your other eye तो यही वो वज़ा है जिसकी वज़े से space में रो नहीं सकते आपको इफेक्ट कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं नमबर फाइव कोरोना वाइरस की वज़े से पूरी दुनिया परिशान है लेकिन इस pandemic से लड़ने के लिए दुबई ने एक advanced technology को पूरी दुनिया के सामने रखा है जिसका नाम है iHealthPod एक ऐसा health pod जिससे किसे भी इनसान का full body check up within 6-7 minutes में खिया जा सकता है दुबई गॉर्णमेंट के according अगर कोई भी person इस pod के अंदर खड़ा होता है तो अलग-अलग तरीके के sensor and device उसके weight, temperature, hydration, eyesight, BP, sugar level और यहां तक कि अगर उसे future में भी कोई छोटी मुड़ी problem होने वाली है यह सारे data को analyze करके एक report बना देता है और उस report को सिर्फ आपकी consent के साथ ही share किया जाएगा by hospital and medical authorities and this pod will be installed on places such as offices, gyms and hospitals for public use average price of this pod will be $1450 per month which include installation, maintenance and upgrades Dubai government का यह मानना है कि by 2023 ऐसे ही health pod को market and malls में भी install किया जाएगा in Europe, United States and Asia also दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को like करें, share करें और comment करके बताएं कि इस वीडियो में आपको सबसे अच्छा क्या लगा और जिसके भी comments best होंगे हम अपनी next वीडियो में उसे display करेंगे वो भी उनके नाम के साथ हमाएं last वीडियो पे जो भी best comments आए थे वो आप हम display कर देते हैं Thank you so much friends आपके इतने प्यारे और valuable comments के लिए ऐसे ही अपना प्यारो support देते रहेगा और हम आपके लिए ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहेंगे अगर आप ऐसे ही innovations, knowledge and facts के बारे में जानना चाते हैं सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को जिससे आप updated रहेंगे हमारे हर नई वीडियो के साथ हम आप से फेर मिलेंगे अपनी नई वीडियो